Hello friends, welcome to my channel home cook. आज मैं आपके लिए बहुत ही नए तरीके की mithai लेके आई हूँ, जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो सबसे पहले आप लोग मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मैं दिखाती हूँ मैं किस चीज़ की mithai लेके आई हूँ। तो यहाँ मैंने घी निकाला है और इससे जो हमारा लेफ़्ट ओवर बचता है उसी की मैं mithai mithai बनाऊँगी। अक्सर हम फेंक देते हैं इसे, लेकिन हम आज इससे mithai बनाएँगे। तो मैंने घी को स्ट्रेनर से छान लिया है और इसे चम्मच की सहायता से दबाते हुए सारा घी निकाल लेंगे। तो ये देखिए मेरे सारे घी निकल चुके हैं। इसे साइड में मैं रख देती हूँ। अब मैं एक लूँगी, अब मैं इसमें एक लूँगी एक पैन और इसमें मैं डाल दूँगी आधा कप के करीब बेसन। मेरा लेफ़्ट ओवर भी आधा कप ही निकला है तो मैं सेम क्वांटिटी में ले रही हूँ। ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में, एक बार आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा इसे। अक्सर हम फेंक देते हैं इसे, तो मैंने सोचा एक बार मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो मैं इस बेसन को लो फ्लेम पे भून लूँगी पिंक होने तक। बस मलाई ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, वरना उसमें से खट्टा स्मेल आने लगेगा और टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो ये देखिए हमारे बेसन भून चुके हैं। अब मैं गैस को ऑफ़ कर देती हूँ। थोड़ी देर चला लेते हैं वरना ये जल जाएगा। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में अपने लेफ़्ट ओवर डाल दिया है। जिस कढ़ाई में मैंने घी निकाला था उसी में डाला है। उसमें मैं डाल दूँगी डेढ़ कप के करीब दूध। मिक्स कर लेंगे और थोड़ा बॉयल आने देंगे इसमें। अच्छे से चलाते हुए इसे मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे अभी केसर और इलायची पाउडर डाला है। तो इसे थोड़ा बॉयल होने देते हैं पाँच मिनट। तो अभी बॉयल हो चुका है हमारा पाँच मिनट। अब मैं इसमें डाल दूँगी ड्राई फ्रूट्स। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स है डाल दें। मेरे पास काजू और आलमंड थे तो मैं डाल रही हूँ इसमें। अब मैं अपने बेसन को भी इसमें डाल दूँगी। एक बार में नहीं डालना है, आधा आधा करके मैं डालूँगी। मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। आप बेसन की जगह पर मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं बेसन डाल रही हूँ क्योंकि बेसन हमेशा सबके पास रहता है, इसलिए मैं बेसन यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे।
तो ये देखिए अभी हमारा थिक हो चुका है, थोड़ी देर और पकाएँगे। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा डाल दूँगी शुगर। टेस्ट के हिसाब से शुगर डालें। मीठा पसंद है तो थोड़ा ज़्यादा डालें, कम मीठा पसंद है तो शुगर कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। तो अभी ये हो चुका है, थिक हो चुका है ये हमारा। तो अब मैं इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी एक प्लेट में। यहाँ मैंने एक प्लेट लिया है, इससे मैं ग्रीस, घी से ग्रीस कर लूँगी। ये देखिए, मैंने स्टील का प्लेट लिया है ये, इसको मैं घी से ग्रीस कर रही हूँ ताकि हमारी mithai चिपके ना इस पर। तो अब मैं अपने mithai को इसमें ट्रांसफ़र कर लूँगी। बहुत गर्म है ये, संभल के निकालना है इसे। इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। ये देखिए मैंने सारे अपने प्लेट में निकाल लिए हैं और इस स्पून की मदद से मैं फैला लूँगी चारों तरफ, क्योंकि ये बहुत गर्म है, हाथ नहीं लगाना है इसमें। अब ये फैला लिया है मैंने। अब मैं इसे फ्रिज में ठंडे होने के लिए रख दूँगी। आधे घंटे के लिए हम रख देते हैं इसे फ्रिज में। उससे पहले आप लोग ड्राई फ्रूट्स डाल लें इसके ऊपर थोड़ा। ये देखिए मैं डाल रही हूँ ड्राई फ्रूट्स, ताकि ये ड्राई फ्रूट्स भी सेट हो जाएगा उसमें। तो मैं आधे घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देती हूँ। तो आधा घंटा हो चुका है, चलिए अब मैं चेक कर लेती हूँ। ये देखिए एकदम से जम गए हैं ये। किनारे किनारे इसे चाकू से छुड़ा लेंगे, अलग कर लेते हैं। अब जो भी शेप देना चाहे उस शेप में काट सकते हैं आप इसे। मैं स्क्वायर में काट रही हूँ, आप डायमंड शेप में भी काट सकते हैं इसे। ये देखिए मैंने सारे पीसेस काट लिए हैं। तो अब मैं आपको निकाल के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए खाने में बहुत बहुत टेस्टी लगता है ये। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। Bye bye and take care.